हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel STUDY WITH BUDDHASEN पर। देखिए, इस समय आप सभी लोगों को पता भी होगा कि bihar teacher की न्यूज़ काफ़ी हर एक चैनल पे आपको देखने को मिल रही है, चाहे जिस किसी भी का चैनल आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे हम आपको एक नई जानकारी आपके साथ साझा करेंगे, जिसमें आपको बताएंगे कि ये कंपिटेंसी टेस्ट क्या होता है और जो आपका बीपीएससी है इस पे काम भी कुछ कर रहा है, जिस पे शिक्षकों पर बिहार सरकार एक नियम बना रही है जो कि कंपिटेंसी टेस्ट है और किनको देना है, किनके लिए ये नियम बनाया जा रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें। यहाँ हम आपको दिखाना चाहेंगे कि ये आपकी केवल जेन्युइन न्यूज़ आपको मिल रही है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, N, N B T Times Now। ये एक जेन्युइन खबर आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। सारा मामला क्या है विस्तारपूर्वक समझेंगे। बिहार में चार लाख नियोजित शिक्षक बहुत जल्द राजकर्मी बन जाएंगे। तो आपने समझ गए होंगे कि आपको कंपिटेंसी टेस्ट यानी सक्षमता परीक्षा किसको देना है, जो बिहार के नियोजित शिक्षक हैं उनको देना है, क्योंकि सरकार जो है या फिर कह लीजिए कि बीपीएससी आपका जो है उन्हें जल्द ही राजकर्मी का दर्जा उनको दिलाने की कोशिश किया जा रहा है कि जो भी नियोजित शिक्षक हैं उनको जल्द ही राजकर्मी बनाया जाएगा। सरकार से इनको मंजूरी लेने की तैयारी में शिक्षा विभाग है। सक्षमता परीक्षा यानी कि कंपिटेंसी टेस्ट जिसको कहते हैं, इसको पास होने वाले राज्य कर्मचारी का दर्जा नियोजित शिक्षकों को मिल जाएगा। यानी कि अगर आप नियोजित शिक्षक हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आपको कैसे राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा ये आपको बाखूबी पता चल गया होगा, या पहले से पता है तो अच्छी बात है, नहीं है तो इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी सब मिल जाएगी, कहीं और आपको भटकने की आवश्यकता नहीं है। तो अगर आप नियोजित शिक्षक हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक आप कर दीजिए, साथ में नए हैं चैनल पे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बिहार में विद्यालय परीक्षा समिति इन शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा लेगी। तो परीक्षा आपका कौन लेने वाला है? विद्यालय परीक्षा समिति, जो बिहार का विद्यालय परीक्षा समिति है, इसमें जो भी नियोजित शिक्षक है उनकी परीक्षा ये परीक्षा सक्षमता यानी सक्षमता परीक्षा जो आपका कंपिटेंसी टेस्ट है वो कराने वाली है आपकी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति। इसमें पास होने के लिए आपको अधिकतम तीन मौके दिए जाएंगे। तो जो भी हमारे नियोजित शिक्षक हैं अगर इस खबर को देख रहे हैं तो अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा कि आपको तीन मौके यहाँ मिलने वाले हैं और आपको वो एग्जाम हर हाल में पास करना है और आप बाखूबी पास भी कर लेंगे, कोई इसमें समस्या की बात नहीं है। प्रारूप में साफ किया गया था कि कंपिटेंसी टेस्ट पास नहीं करने वालों की सेवा समाप्त कर दी जाएगी। जो प्रारूप तैयार किया गया है राजकर्मी के लिए, यानी कि जो भी नियोजित शिक्षक राजकर्मी बनेंगे उनके लिए जो प्रारूप तैयार किया गया उसमें साफ ये मौका आपको दिया गया है कि तीन मौका मिलेगा, साफ कर दिया गया है। सक्षमता परीक्षा में पास होने के लिए अधिकतम तीन आपको मौके दिए जाएंगे। नियोजित शिक्षकों को लेकर नियमावली को अंतिम रूप दिया जा रहा है, इस पर काम भी हो रहा है। बीपीएससी से नियुक्त शिक्षकों के बराबर इनको भी सैलरी मिलेगी। तो जो भी शिक्षक अभी बीपीएससी के थ्रू नए, हम कह सकते हैं कि नए शिक्षक बने हैं या इस भर्ती बहाली में हुए हैं, उनके बराबर इनको भी दर्जा मिलेगा। या आप नियोजित शिक्षक हैं तो आपको भी जो ये नई बहाली हुई है उनके बराबर ही आपको भी दर्जा मिलने वाला है। तो मोटा मोटी आप समझ पा रहे होंगे, चार लाख नियोजित शिक्षकों के लिए अच्छी खबर है जो जिस पे हम पूरा वीडियो आपको लेकर आए हैं। इसमें नियोजित शिक्षकों के लिए अच्छी खबर ये है कि आपको जो है राज्य कर्मचारी का दर्जा मिलने वाला है। तीन आपको मौके दिए जाएंगे एग्जाम पास करने के लिए। इसके लिए नियमावली शिक्षा विभाग के अंतिम रूप दिया भी जा चुका है। अब राज्य सरकार से मंजूरी लेने की तैयारी में है। जल्दी इस पर मुहर लगने के आसार भी हैं। तो यह कह सकते हैं कि आप लोगों के लिए भी बहुत ही अच्छी योजना बनाई जा रही है, चाहे सरकार की तरफ से हो, शिक्षा विभाग की तरफ से हो, आप लोगों के लिए भी कुछ ना कुछ नया किया जा रहा है। सरकार की मंजूरी के बाद निजी शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा लेकर उत्तीर्ण होने वाले को राजकर्मी का दर्जा दिया जाएगा, साफ तौर पे कहा गया है। इसके बाद उन्हें बिहार लोक सेवा आयोग से बहाल शिक्षकों के बराबर वेतनमान और अन्य सुविधाएं मिलने लगेंगी। तो कई चीज़ें हैं जो अभी आपको नहीं मिलती होंगी। जब आप राजकर्मी का दर्जा प्राप्त कर लेंगे, इस परीक्षा को भी, यानी कि सक्षमता परीक्षा कंपिटेंसी टेस्ट जो आपका लिया जाएगा उसको आप पास कर लेंगे, तो आप जो है आयोग से जो भी बहाल शिक्षक होते हैं, जैसे कि अभी भर्ती हुई है चाहे वो हों, उनके बराबर आपका वेतनमान या जो भी सुविधाएं रहेंगी वो आपको मिलने शुरू हो जाएंगी। बिहार विद्यालय विशिष्ट नियमावली 2023 का प्रारूप, जिसको 11 अक्टूबर 2023 को जारी किया गया था, इस पर सुझाव और आपत्ति की मांग की गई थी। एक लाख से अधिक सुझाव विभाग को ईमेल के जरिए प्राप्त हुए। इन सुझावों पर विचार करने के बाद नियमावली को अंतिम रूप दिया गया है।
तो बड़ी संख्या में सुझाव आए हैं, विशेष शब्द को हटा दिया जाए। जानकारी के अनुसार विशेष शब्द को हटाने पर सकारात्मक रूप से विचार भी किया जा रहा है। कंपिटेंसी टेस्ट में क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, ये भी आप देख लीजिए, समझ लीजिए थोड़ा सा कि आपको कंपिटेंसी टेस्ट अगर देना है, जिसके फ़ायदे क्या हैं देने के, नुकसान क्या है। तो शिक्षा विभाग ने ये साफ किया है कि सक्षमता परीक्षा पास करने वाले शिक्षकों का दर्जा जिला संवर्ग होगा। वर्तमान में सभी नियोजित शिक्षक त्रिस्तरीय ग्राम पंचायत और नगर निकाय के अधीन आते हैं। वहीं ये भी प्रावधान किया गया है कि ये बिहार लोक सेवा आयोग से सफल हुए नियोजित शिक्षक अगर अपने पुराने पद पर ही बना रहना चाहते हैं तो उन्हें सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं होगी। वो बिना परीक्षा के राजकर्मी का दर्जा प्राप्त करने के हकदार होंगे। तो यहाँ कई चीज़ें हैं, जैसे कि जो आपका वेतन है वो आयोग के जो भी कर्मचारी हैं शिक्षक, उनके बराबर आपको वेतन आयोग जो भी सुविधाएं हैं वो भी मिलेगी। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो ये नियोजित शिक्षक कंपिटेंसी टेस्ट को पास करता है। तो कई चीज़ें आपको, जिससे वेतन भी आपका बढ़ जाएगा, कई सुविधाएं मिल जाएंगी। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो आपके फ़ायदे के लिए है। नियोजित शिक्षक जब राजकर्मी हो जाएंगे तो उनके जिला संवर्ग का पद स्थानांतरणीय यानी ट्रांसफरेबल हो जाएगा। इन शिक्षकों को सामान्य रूप से जिला शिक्षा पदाधिकारी की ओर से शिक्षा का अधिकार अधिनियम, छात्र शिक्षक अनुपात अथवा जनहित में प्रतिबद्धताओं को ध्यान में रखते हुए जिला के अंदर स्थानांतरित किया जा सकेगा। वही शिक्षकों के अनुरोध पर निदेशक प्राथमिक या निर्देश माध्यमिक की ओर जिले के बाहर स्थानांतरण किया जा सकेगा। एक शिक्षक सेवाकाल में केवल दो बार इस तरह के विकल्प का प्रयोग कर सकेंगे, यानी कि आपका ट्रांसफ़र भी करने का प्रावधान किया गया है। इसमें आपको समस्या नहीं होने वाली है। तो आशा करता हूं कि जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देंगे और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि जब भी कोई वीडियो चैनल के माध्यम से डाली जाए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो ये थी नियोजित शिक्षकों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट खबर। आशा करता हूं कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो के साथ। Thank you for watching.